Kanpur crime branch को एक बड़ी सफलता हाथ लगी है। क्राइम ब्रांच ने मोबाइल व पर्स चोरी करने वाले अंतर्राष्ट्रीय गैंग के 9 अभियुक्तों को गिरफ्तार किया है। ये अभियुक्त मेले और भीड़ भाड़ वाले इलाके में चोरी की घटनाओं को अंजाम देते थे। गिरफ्तार अभियुक्तों के पास से 22 मोबाइल और 500 ग्राम चरस भी बरामद हुई है। ये अभियुक्त मोबाइल का एमआई नंबर बदलकर उन्हें नेपाल में बेचते थे।
Crime branch police commissionerate Kanpur Nagar को एक बहुत महत्वपूर्ण गैंग को पकड़ने में सफलता मिली है। ये गैंग में लगभग 9 सदस्यों की गिरफ्तारी हुई है। इनका मुख्य कार्य ये था कि जितने भी प्रमुख मेले और जुलूस उत्तर प्रदेश में और आसपास के ज़िलों में होते थे, वहाँ पर ये जाते थे और वहाँ से मोबाइल चोरी करने में ये एक्सपर्ट हैं। और सबसे चौंकाने वाली बात यह है कि उक्त मोबाइलों को ये नेपाल और बांग्लादेश स्मगलिंग के ज़रिए से भेजा करते थे। आप लोगों को जानकारी होगी कि एक D80 नाम का एक गैंग प्रचलित है, जो पिछले साल भी नौबस्ता थाने में ये लोग अरेस्ट हुए थे। ये लोगों के पास से भी लगभग 58 से 60 मोबाइल बरामद किए गए थे। तो सेम मोडस ऑपरेंडी है कि उक्त मोबाइल को ये नेपाल स्मगल करते थे और वहाँ बहराइच ज़िले में एक रुपया डी एक जगह है और महाराजगंज में कृष्णा नगर बॉर्डर, ये दोनों इलाके ऐसे हैं जहाँ से इजीली ये लोग स्मगलिंग करते थे और वहाँ पर नेपाल में बेचते थे और त्रिपुरा स्टेट के बॉर्डर से बांग्लादेश में भी ये स्मगलिंग करते थे। इस गैंग के पास लगभग 22 मोबाइल बरामद हुए हैं और इसका जो मुख्य गैंग का मुख्य सरगना है शानू रंडी, इसका नाम इसे बुलाया जाता है। और इसके अलावा जौनपुर के 3 लोग हैं और आजमगढ़ के कुछ लोग हैं और बचे हुए शेष लोग कानपुर के हैं। इन सब लोगों को गिरफ्तार किया गया है। अभी तक जो जानकारी मिली है, लगभग 10,000 मोबाइल ये लोग स्मगलिंग के ज़रिए से चोरी करके भेजे हैं। और D80 gang जो कई जगह से अरेस्ट हुआ था, भोपाल से अरेस्ट हुआ, महाराष्ट्र में अरेस्ट हुआ, वहाँ तक ही जाकर काम कर रहे थे। तो एक वक्त आया कि जब उनका बहुत जगह उनकी शोहरत वो फैल गई कि ये गैंग काम कर रहा है और वो।
सब्सक्राइब करें AB news India के यूट्यूब चैनल को, क्योंकि हम रखते हैं आपको हर पल अपडेट।